राजस्थान के टोंक जिले में पिछले हफ्ते कई जगहों पर हुई बारिश के कारण फसलों को नुकसान हुआ है। कहीं तेज हवा और बारिश से तो कहीं पानी भरने के कारण फसलें खराब हो गई हैं। अगस्त में जोरदार बारिश के कारण हजारों हेक्टेयर में फसल खराब हो गई थी। इसके बाद पिछले दस दिनों से बारिश का दौर थमा तो किसानों को कुछ फसल मिलने की उम्मीद जगी, लेकिन अब एक बार फिर बारिश के कारण कई जगहों पर फसल नीचे गिर गई है। किसानों को फसल खराब होने के कारण इसकी लागत निकालना मुश्किल लग रहा है। कृषि विभाग की माने तो जिले में इस साल दो लाख सत्तर हजार एक सौ अट्ठाईस हेक्टेयर में खरीफ की फसल की बुआई की गई थी, लेकिन अगस्त में तेज बरसात के कारण छियानवे हजार चार सौ उनसठ हेक्टेयर में फसल खराब हो गई। इससे किसानों को काफी नुकसान हुआ है। अब एक बार फिर से बरसात से कई जगहों पर खेतों में खड़ी फसलें नीचे गिर रही हैं तो कई जगहों पर पानी भर रहा है। बारिश ज्यादा होने से सबसे ज्यादा ज्वार और मूंग की फसल खराब हुई है। जिले में तैंतीस हजार एक सौ पैंसठ हेक्टेयर में मूंग की फसल खराब हो चुकी है। इसी तरह तेईस हजार आठ सौ इकतालीस हेक्टेयर में ज्वार की फसल को नुकसान हुआ है। वहीं दो हजार छह सौ बयालीस हेक्टेयर में मक्का की फसल भी खराब हुई है और सत्रह हजार एक सौ पिचासी हेक्टेयर में उड़द की फसल भी खराब होती दिखाई दी है, जबकि पाँच सौ चौहत्तर हेक्टेयर में ग्वार की फसल को नुकसान हुआ है। वहीं साठ हेक्टेयर में सोयाबीन की फसल भी खराब हो चुकी है। 630 हेक्टेयर में मूंगफली की फसल बर्बाद हो गई और 2450 हेक्टेयर में अन्य फसलें खराब होने की खबर दिखाई दे रही है। Bureau report, market times TV.